यार सच में यार Jadeja भैया यही गाना गा रहे होंगे, मैं नहीं तो कौन बे, हैं? मैं नहीं तो कौन। भाई क्रिकेट की दुनिया में जब जब सबसे बड़े ऑलराउंडर की बात होगी, बिना Jadeja के जिक्र किए बात कभी पूरी नहीं होगी। अगर आप भी इस बात से सहमत हैं तो सहमत हैं ऐसा लिखिए कमेंट सेक्शन में जाकर। Rock star RJ I mean Ravindra Jadeja की तारीफ में भर डालो कमेंट सेक्शन और जरूर लिखना कि ये वीडियो आप देख कहां से रहे हो और कितनी अच्छी फीलिंग आ रही है दिल्ली टेस्ट जीतने के बाद और ऑस्ट्रेलिया को पीटने के बाद। शुरू करते हैं। चोट के बाद वापसी कर रहे Ravindra Jadeja ने बैक टू बैक दो टेस्ट मैचों में ऑस्ट्रेलिया को वैसे ही धोया जैसे सिंघम जयकांत शिकरे को धोता है। और इस धुलने धुलाने के बीच Jadeja एक के बाद एक कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ते जा रहे हैं। मेरे को तो लगता है सीढ़ी नहीं लिफ्ट से ऊपर बढ़ रहे हैं भैया। दिल्ली टेस्ट के तीसरे दिन कैसे बदले ऑस्ट्रेलिया के हालात, उस पर एक मस्त वीडियो हमने अपने nopo चैनल पर ऑलरेडी डाली है, जाकर उसको जरूर देखना। फिलहाल नागपुर टेस्ट के man of the match Jaddu भले ही दिल्ली में बल्ले से ज्यादा रन नहीं बना पाए, लेकिन उनकी भरपाई दूसरी पारी में सात विकेट लेकर कर गए जड्डू भाई। दिल्ली टेस्ट में जड्डू ने अपने करियर में दूसरी बार एक टेस्ट में दस विकेट हासिल किया है। इससे पहले यही कमाल वो इंग्लैंड के खिलाफ भी कर चुके हैं। इसके अलावा ढाई सौ विकेट और पच्चीस सौ रन बनाने के मामले में अब आरजे Ravindra Jadeja बोले तो सबसे आगे हैं और उन्होंने इमरान खान का बरसों पुराना वो तोड़ दिया है।
सबसे पहले घबराना नहीं है।
वो तोड़ा है मतलब रिकॉर्ड तोड़ा है। आगे बढ़ते हैं। Jadeja ने ऐसा करने के लिए बासठ टेस्ट मैच खेले हैं। वहीं वर्ल्ड क्रिकेट में उनसे आगे सिर्फ इयान बॉथम है, जिन्होंने ये कारनामा पचपन टेस्ट मैचों में ही कर दिया था। Pakistan के इमरान खान ने ढाई सौ टेस्ट विकेट और पच्चीस सौ रन चौसठ टेस्ट पारियों में बनाए थे। Jadeja ने उनका रिकॉर्ड तोड़ा है। टेस्ट क्रिकेट में ढाई सौ विकेट और पच्चीस सौ टेस्ट रन बनाने वाले Ravindra Jadeja चौथे भारतीय भी बन गए। इनसे पहले कपिल देव, रविचंद्रन अश्विन और अनिल कुंबले ये बड़ी उपलब्धि हासिल कर चुके हैं। गेंदबाजी, बल्लेबाजी और फील्डिंग, Ravindra Jadeja तीनों ही डिपार्टमेंट में भारत के लिए सुपर हिट है। खासकर बड़ी टीमों के खिलाफ जड्डू हमेशा अपना ए वन खेल दिखाते हैं। इंडियन क्रिकेट टीम के सबसे तेज फील्डर, सबसे कम समय में ओवर पूरा करने वाले गेंदबाज और जरूरत पड़ने पर ताबड़तोड़ पारी खेलने वाले खिलाड़ी Ravindra Jadeja के लिए कभी धोनी ने ट्वीट करके लिखा था कि भगवान ने जब महसूस किया कि रजनी सर बूढ़े हो रहे हैं तब उन्होंने सर Ravindra Jadeja को बना दिया होगा। दो हज़ार बारह में Jadeja दुनिया के आठवें और पहले ऐसे भारतीय क्रिकेटर बने जिसने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में तीन ट्रिपल सेंचुरी मारी। Jadeja के नाम टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज दो सौ विकेट लेने का भी रिकॉर्ड है। कभी लूना से मैच खेलने जाने वाले Jadeja आज ऑडी और बीएमडब्ल्यू जैसी गाड़ियों के मालिक है भाई। Ravindra Jadeja के पिता चाहते थे कि उनका बेटा फौज में जाए, फौजी बने, लेकिन Jadeja का मन बस क्रिकेट में लगता था। वो दिन रात बस क्रिकेटर बनने का सपना देखते थे और इसी वजह से उनकी मां लता जी, लता Jadeja जी का सपना था कि उनका बेटा क्रिकेटर ही बने। हालांकि मां अपने बेटे को कभी टीम India की जर्सी में देख नहीं पाई क्योंकि साल दो हज़ार पांच में एक कार दुर्घटना में उनका निधन हो गया। तब Ravindra Jadeja सिर्फ सत्रह साल के थे और इतने हताश हो गए थे कि क्रिकेट छोड़ने का मन बना लिया था। मगर अपनी मां की इच्छा को पूरी करने के जज्बे ने Jadeja को मजबूती दी और आज देखिए Jadeja जी वर्ल्ड क्रिकेट पर राज कर रहे हैं, राज। आईपीएल दो हज़ार बाईस में सीएसके ने अपने चार खिलाड़ियों को रिटेन किया, जिसमें Ravindra Jadeja को सबसे ज्यादा कीमत पर रिटेन किया। Ravindra Jadeja को चेन्नई ने सोलह करोड़ रुपए में रिटेन किया था, जबकि महेंद्र सिंह धोनी को बारह करोड़ में। इससे पहले चेन्नई ने उन्हें सात करोड़ रुपए में खरीदा था। आज Ravindra Jadeja को सारे लोग सर Ravindra Jadeja बुलाते हैं, लेकिन अभी हाल ही में एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि अब उन्हें अच्छा नहीं लगता कि कोई उन्हें सर बोले। आगे इसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि उन्हें ज्यादा अच्छा लगेगा अगर सर के बजाय लोग उन्हें बापू बुलाएं।
बापू हमारी संस्कृति का हिस्सा है, हम जिसकी भी इज्जत करते हैं उसे बापू कहकर ही बात करते हैं। तो बापू Ravindra Jadeja आप भारत के लिए ऐसे ही झंडे गाड़ते रहें, यही हमारी प्रार्थना रहेगी। और जड्डू के चाहने वाले कमेंट सेक्शन में उनके लिए कुछ बढ़िया सा लिख डालो और वीडियो भी इतना शेयर करना कि जड्डू भैया के व्हाट्सएप और टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे वीडियो टिन टुन टिन टुन ऐसे नोटिफिकेशन पहुंचे और वो वीडियो देख के खुद कमेंट सेक्शन में आके कहें कि वाह बउआ बढ़िया बोले हो बे। Crico को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। Thank you very much for watching और अपना ख्याल रखिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और जबरदस्त वीडियो के साथ। जय हिंद।